बिस्मिल्लाहिर्णमान रहीम, सजाद अमत की तरव से सब को सलाम पहुंचे, बुक डेटाबेस लेक्षिर नुबर 33, चलें स्टार्ट करते हैं, बेसिक SQL statements क्या है, यानि के बेसिक जो structure query language की statements हैं, उनके अंदर कौन से statements आती हैं, सबसे पहले जो बहुत ज्यादा अस्तिमाल होती है, वह है select की statement, जो कि select keyword को अस्तिमाल करते हैं, हम statement देते हैं, उसको हम select statements कहते हैं, चुकि हम database पार रहे हैं, और database के अंदर जो data available होता है, उसको हमने अगर retrieve करना है, यानिके read करना है, या data हमारे पास पारा हुआ है, हम वो देखना चाहते हैं, तो वो किस तरीके से हम देख सकते हैं, तो ये एक technique जो इसमाल की जाती है, तो programming के थुरू, उसको SQL कहते हैं, और इसके अंदर मुतलिफ keywords हैं, जिसमें अंदर select, delete, update वगर आते हैं, ये English की तरह keywords होते हैं, और इनको इसमाल करते हुए हम अपना काम कर सकते हैं, ये बहुत असान और easy language है, चले इनको देखते हैं, सबसे पहले है, syntax का क्या है, select का keyword आएगा सबसे पहले और जिस कालम को हमने select करना है, उसका नाम आएगा, और from का keyword आएगा, और table का नाम आएगा, इन चीजों से गबराना नहीं, अभी हम इसको देखते हैं, अगर क्या चीज़ आईए, एक table है, जिसका नाम है EMP, यानि कि एक employee का table है, और हमें कहा जाए कि आपना EMP table में से EMP number ले के आओ, यानि कि कोई आपको, आपको किसी office में काम करते हैं, आपको database की job करते हैं, तो आपको अगर आपके जो उपर बैटे हैं, जो आप से senior रही हैं, बहुत सा हम आपको मुझे काम कहते हैं, कि यह वाला data ले के आओ, यह यह वाले रिपोर्ट ले के आओ, तो हम किस select का मतलब यह है, कि यह वाले चीज ले के आओ, और ला के show भी करवा, यानि कि सिरफ select का मतलब select नहीं है, select का मतलब आप यह समझे के select भी करो, और उसको ले के आओ, उसको ले के आओ, डेटा बेस के अंदर, या take table के अंदर, बहुत जादा, लेकिन हमें कहा जाएगा कि यह मक्सूस data जो है वो लेके हो तो select का मतलब यह होता है कि यह मक्सूस data तुम उन्हें पकरना है इसको select करना है इसको retrieve करना है और फिर user को show भी करवाना है यानि कि जो उसके ओपर working कार रहा है जो qd लगा रहा है यह वाली qd select emp number यह column का नाम है emp number column का नाम है और from emp emp का मतलब है कि यह table का नाम है यानि कि हम इस तरह लिखते हैं कि पहले select का keyword लिखते हैं और from लिखते हैं select के बाद column करना है और from table name यानि कि फर्स करें कि हम पहेंगे select करो name from students table यानि कि पहले हमने यह कहना है कि कौन सा column select करना है नियान कि हमने सिर्फ इसको यहां command देनी होती है यह इस तरही के प्रग्राम में है काम कैसे करना है बर्यक्रिक इसको यह बताना होता है कि यह काम कर दो बस इसमें हम यह इसको खहा रहे हैं कि select EMP No. from EMP यानि कि select करो यानि कि लेकिया हो में show करो EMP number column from किदर से EMP table से तो इसका practical हम देख लेते हैं यह देखिए यह मारे पास एक data available है जिसके अंदर यह एक EMP का table है जिसके अंदर EMP number है यानि कि employee name है, job है, hire date है, salary है, commission है, department number है यानि कि employee का table है जिसके अंदर यह multiple columns available है एक table के अंदर, report कोई अगर को मांग लेकि हमें सिर्फ name चाहिए जितने भी मारे पास employee है उनके सिर्फ name चाहिए या उनके सिर्फ number चाहिए, तो हम क्या करेंगे, हम कहेंगे, query लगाएंगे, select करो यह name को, कहां से, यह table में से, table का नाम है employee EMP, तो इस तरह इसके programming होती है, तो इसका जो answer आएगा, वो यह आएगा, कि यह हमें select करो, query लगाएंगे, वो यह देदेगा, employee number और यह पूरे का पूरा record, यह वैसे तो हमारे पास यह सारा data available था, लेकिन हमें सिर्फ यह वारा data उ display the columns, employee number and employee name from EMP, यानि के, ऐसी query लिखे हैं, जो किया करेगा, कि एक यह column लेक आएगा, एक यह column लेक आएगा, कहां से, इस table में से, जो end पे from के बाद आएगी चीज, वो उसका मतलब होगा, कि वो table का नाम है, जो select के बाद आएगा, उसका मतलब है, यह वो columns के name है, तो हम इ पी, तो यह हमारे पास original data है, जिसके उपर हमने query लगाई, तो जब हम इसकी query लगान करेंगे, तो इसका answer आएगा, वो एक यह column आएगा, और एक यह column आएगा, तो इसका answer आप यह दे सकते हैं, कि जब इसको run करेंगे, तो इसका result यह आएगा, employee name और employee number, यह दो column में show हो जा किसे एक column को select किया, फिर हमने देखा, कि एक से ज़्यादा column को कैसे select करते हैं, लेकिन अगर हमने सब को select करने हो, तो ऐसा नहीं है, हम सब के सब columns के नाम लिखते रहें, बलकि अब च्छोटा सा निशान है, उसको डालेंगे, यह वारा निशान जो है, इसको डालेंगे, तो के तमाम के तमाम select करो, तो इसका क्यूरी निए सेलेक्ट करो , तुमाम के तमाम Size कहाँ सेE.C. पी टेबल में से यानिके बजाए कि हम अगर सो कॉलम्स है तो सो कॉलम्स के नाम लिखने के बले के चोटा सा निशान डाल देंगे तो इसका मतलब होगा कि तुमाम के तुमाम जितने भी कॉलम्स के अंदर वेलेबल हैं वो शो करवा दो तो अगर हम यह क्यूरी लगाएंगे तो यह हमारे पास original data है यानिकि एक टेबल है हमारे पास employee का और जब यह क्यूरी रान करेंगे तो हमारा यह सारे का सारा यह ही record दोबारा आजेगा यानिकि इसमें कोई रदो बदल नहीं होगा क्योंकि हमने का है कि तुमाम का तुमाम record हमें शो करवा दो यह तो चीज होग इसके हमें अग इसमेपल देख लेते हैं distinct statement, distinct keyword is used eliminated duplicate row from the result of the select statement यह जितनी भी मारे पास rows आएंगे फ़र्द करें वैसे overall department मारे पास 5 हैं लेकिन अगर मारे पास 1000 record available है तो ऐसा नहीं है कि हम दोने सिरफ डपार्टमेंट देखने हैं कि हमारे पास कितने department हैं तो हम 1000 की जार की row देखें बहले कि हम यह keyword लिखेंगे distinct इसका मतलब होगा कि सिरफ एक department एक दफा ही शोक्र वाओ, duplicate चीज आ रहे है तो उसको eliminate कर दो, select district department number from EMP, यानि कि इसका मतलब है कि select करो district सिरफ एक दफा ही duplicate नहीं करना, किसको department number को किदर से table का नाम EMP, तो यह मारे पास original data available है, जो एक एक टेबल है, EMP का, अगर हम इसके उपर query लगाएंगे, तो department number आप इदर से देख सकते हैं, एक 20 है, एक 30 है, और इसके बाद एक 10 है, और इसके बाद कोई नहीं है, यानि कि बजाए कि हमारे पास एक जार का record है, तो हम बाहर में से को देखेंगे, इसके लावा कोई है या इसके बाद district multiple columns, यानि के पहले हमने सिर्फ एक column के उपर ये query लगाए थी, अगर हम एक से दरा column पर लगाना चाहिए, तो भी का सकते है, राइट a query, डिस्पले डिस्टिक, department number, jobs from the EMP, यानि कि department number और job, district की हमने restriction लगानी है, तो इसकी query यह होगी, select करो, district का मतलब है, कोई duplicate नहीं आना चाहिए, क्या चीज़ है, एक department number का column और एक job का column, किस table में से, EMP table में से, तो ये हमारे पास EMP table है, और इसमें से job जो है, वो आएंगी, तो इदर से आप दे सकते हैं, कि पहले हमने department number लिखा था, उसमें से 10 पहले आएगा, और ये ना समझें कि 10 repeat हो रहा है, बल दोबारा कलड़क आजे, बलके ये एक दफाई आई है, क्योंकि 10 के साथ ये चीज़ें, तो फिर वो भी उसने show करवाने है, क्योंकि हमने दो condition लगाई थी, एक job वारी और एक department number की, आप ये दे सकते हैं, department number इदर भी एक दफाई आया है, और इदर भी एक दफाई आया है, बेशक ये तीन दफाई है, लेकिन एक दफाई है, और उसके साथ साथ ये एक ही job आई है, ऐसा नहीं है कि 10 के साथ manager भी आज़ें, कलड़क भी आज़ें, फिर 20 के साथ कलड़क आज़ें, और 20 के साथ फिर कलड़क आज़ें, तो हम इस तरह distinct keyword multiple column पे भी लगा सकते हैं, ते